D. डीक में बुधवार को डीक शेत्र में दो व्यक्तियों के कोरोना वायरस पॉजिटिव पाय जाने के पश्चात भरतपुर जिला कलेक्टर नत्मल डेडेल ने सोनगा वा खोरी पंचायत के चिन्नित शेत्रों में जीरो मोबिलेटी एरिया घोशित कर कर्फ्यू लगा दिया है पॉलिस ने इन इलाकों में बैरिकेटिंग कर आवजा ही रोग दी है डीक उपजिला मजिस्टेट सुमन देवी सहित अन्य अधिकारियों ने कर्फ्यू ग्रस इलाकों का दौरा कर लोगों से कर्फ्यू की पालना करने की अपील की बुद्वार को डीक के ग्राम खोरी में खर्याडा के पटाओदी से आए दयाचंद, पुत्र, हीरा, वसोंगा पंचायत में अपने साले के साथ भवनपुरा रूपात से आए विरेंद्र की रिपोर्ट पॉजिटिव मिले के पश्चात, प्रशासन ने खोरी में पॉजिटिव पाई गए दयाचंद वा उसके छे परिजनों को भरत पर भेज दिया जिनके सेंपल लेने के पश्चात, दयाचंद को भरत पर कौरिंटाइन कर दिया गया जबकि उसके परिजनों को वापस खोरी बेज़ कर गांव के तीन अन्य लोगों के साथ गांव के ही विध्याले में कॉरिंटाइन कर दिया गया ब्लॉक सी एमेचो डॉक्टर हिमाशू पारशर के अनुसार सोनगाव में पाया गया पॉजिटिव की जानकारी देते हुए बताया कि नरेश 29 को चेननी से बाया आगरा होते हुए अपने जीजा विरेंद्र के साथ सोनगाव आया था जहां A&M ने उन्हें भरतपुर जांच के पश्चाथ विरेंद्र को भरत पर भेज दिया जबकि नरेश सहे 6 लोगों को औरिंटाइन कर दिया गया है सी एमेचो डॉक्टर पारिशर के अनुसार चनिश शेत्रों में सर्वे के लिए 20 टीमों को गठन किया गया है जो बद्वार से घरगट जाकर सर्वे कारे खोरी में एक आत्मी के रिपोर्ट पॉजिटिव आई है दया सिंग सानॉफ हीरा ये जो आत्मी है ये आया है हमारे हां हर्याना से करीब दस तारिक के असपस आया था इसकी रांड़म सैंप्लिंग की गई और इसकी कल रिपोर्ट आई जिसमें पॉजिटिव आया गया है अभी यहां पे पुलिस पता चुकी है, उनके अधिकारी आ चुके हैं, वो पूरे में अनांसमेंट कर रहे हैं, कर्फिय लगाया जाएगा, इकमिर यह जो है, जिस महले को कर्फिय लगा के सीज करेंगे, वहां पे जो सबजी विकरेता, आनी विकरेता, चक्की वाले और विदाना हो, साथ ही कॉरंटाइन सेंटर की विवस्ताइं देखने के लिए थे, प्राइमरी स्कूल उधर है, खोरी का, वो छोटा है, उसमें चार ही कम रहे हैं, तो यह गिरसे का हम ने देखा है, यहां करीब 6 कम रहे हैं, अभी अजियो साब के आदेश इनुसार पाइनल किया जाएगा कि कहां पर कितने लोगों को शिफ्ट करना है, और बाकि सभी विवस्ताइं करने के लिए हमने अपने सेक्रेटरी और LDC को पावंद किया है, कि सारे कॉरंटाइन सेंटर की सफाई करा लें, सवाचाले की सफाई करा लें, पानी की परपूर विवस्ता रखें जर्मी की मौसम को देखते हैं, और हाइपोक्लोराइड का स्प्रे कराएं कर्फ्यूगरास्ते एरिया में, और कॉरंटाइन सेंटर में, साथ ही इनके भोजन के विवस्ता, और बाकि साबन मगेले के विवस्ता, यह अपने से मुश्चिक रहें